Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड के बारे में। सो, IOC में अगर देखें तो आपको शानदार लेवल्स आज देखने को मिले, शानदार मोमेंटम आज देखने को मिला। जो कल हमने वीडियो में डिस्कस किया था वही हमें देखने को मिला है। स्टॉक अच्छा मोमेंटम बता रहा है। कल मैंने क्लियरली बोला था कि यहाँ पर जो एम के ग्लोबल है उनकी ओर से काफ़ी शानदार टारगेट दिया गया था 85 का, तो टारगेट अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। और स्टॉक ने यहाँ पर क्लोजिंग दी है 83.55 रुपीज़ पे। 2.95 रुपीज़ के अराउंड के अगर देखें स्टॉक ने अच्छे रिटर्न्स दिए हैं 3.66% के बेसिस पे। सो गाइस, कल यहाँ पर या तो बड़ा धमाका होगा या तो एक रिजेक्शन यहाँ पर मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक यहाँ पर 85 रुपीज़ के लेवल के अराउंड आ गया है और ये लेवल काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें शेयर ने पिछले पाँच दिनों में बेहतरीन रिटर्न दिए हैं। पिछले पाँच दिनों में अगर आप देखोगे चार रुपये पैंसठ पैसे बढ़ गया, उसमें से तीन रुपये तो आज ही इसने रिटर्न दे दिए। लास्ट सिक्स मंथ में अगर आप देखोगे, मैंने कल ही बताया था कि ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं यहाँ पर आपको ध्यान रखनी है। बड़े ब्रेकआउट्स यहाँ पर मिल रहे हैं, एक रेंज में यहाँ पर रिटर्न्स मिले हैं, बारह रुपये नब्बे पैसे तक की बढ़त है 18.26% पे। और आप लेवल देख लो, कल ही यहाँ पर हमने डिस्कस किया था इस रेंज को, मैंने क्लियरली कहा था यहाँ पर स्टॉक में अगर ऊपर की ओर का मोमेंटम अगर आना है, अगर बड़ा मोमेंटम अगर इसमें आएगा तो ये बिल्कुल इस लेवल के ऊपर, और अगर फॉल आएगा तो यहाँ पर एक ब्रेकडाउन के साथ। तो वही आज हुआ, स्टॉक में ऊपर बिल्कुल रिजेक्शन था, रिजेक्शन लेवल हमें मिला था, नीचे से बिल्कुल हमारे पास एक सपोर्ट लेवल था। इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते यहाँ पर हमें शानदार ब्रेकआउट मिल गया। ब्रेकआउट के बाद स्टॉक अच्छा खासा ऊपर की ओर गया। यहाँ पर अगर देखिए थोड़ा इसने कंसोलिडेट किया है और यहाँ पर भी ये कंसोलिडेट कर रहा है और 85 का लेवल है यहाँ पर। तो गाइस यहाँ पे बिल्कुल कल पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर हमें नज़र आ रही है कि स्टॉक ऊपर जाएगा। आज मार्केट का भी सपोर्ट रहा स्टॉक में। तो कल के लेवल्स यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पर एक फॉल एंड फ्लैग टाइप पैटर्न है। तो यहाँ पर ये पैटर्न तो आपको नहीं समझ रहा होगा, तो आप पाँच मिनट के चार्ट फ्रेम पर समझेगा। यहाँ पर आपको ये पैटर्न दिखेगा एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न। यहाँ से स्टॉक 84 रुपीज़ के लेवल से नीचे आया, यहाँ पर से स्टॉक ने एक सपोर्ट लिया, यहाँ पर से स्टॉक ने फिर से एक रिजेक्शन लिया, फिर से एक सपोर्ट लिया। इन्हीं अपसाइड डाउन मोमेंटम के चलते स्टॉक ने यहाँ पर सस्टेन किया और यहाँ से लग रहा है स्टॉक में जो 85 रुपीज़ का जो लेवल है वो अचीव हो सकता है। बिल्कुल यहाँ पर ये टारगेट अचीव हो सकता है और यहाँ पर हम इसे सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न कंसीडर कर सकते हैं, इसे हम pole and flag type pattern consider कर सकते हैं। दोनों ही पैटर्न बुलिश है सिमेट्रिकल ब्रेकआउट मिलने पर, और बुलिश फ्लैग पैटर्न तो आपको पता ही है इसके साथ होता है।
सो बड़े टाइम फ्रेम पर अगर देखें तो एम के ग्लोबल ने 85 का टारगेट दिया था। तो गैस कल 85 का टारगेट अगर अचीव होता है, 85 के लेवल को अगर ब्रेक करता है तो यहाँ पर हमें एक ब्रेकआउट मिलने वाला है। यहाँ पर पिछले टाइम यहाँ से एक रिजेक्शन था, यहाँ से रिजेक्शन था, इन दो पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन थे, यहाँ से सपोर्ट था, यहाँ से सपोर्ट था, यहाँ से सपोर्ट था, बिल्कुल। तो यहाँ पर हमने जब यहाँ पर ट्रेड लाइन बनाई तो 85 का लेवल यहाँ पर सामने निकल के आया और गाइस 85 का लेवल दिया है एमके ग्लोबल ने और साथ ही मोतीलाल ओसवाल ने भी एक बड़ा टारगेट दिया है और यही एक बड़ा धमाका हो सकता है। 98 रुपीज़ के अराउंड ये शेयर जा सकता है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है गाइस। एक ब्रेकआउट मिलेगा स्टॉक में, एक अच्छा मोमेंटम, एक अच्छी बढ़त हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकती है। सो गाइस यहाँ पर एज ए लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से भी अगर आप देखोगे इस शेयर को तो एक बेहतरीन शेयर है। यहाँ पर एक बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम इस स्टॉक को देखें तो स्टॉक 150 के लेवल से गिरा, बिल्कुल गाइस, और फिर उसके बाद यहाँ से गिरा, आप देख सकते हो। फिर यहाँ पर हमें मिला एक ब्रेकआउट, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया, अपसाइड डाउन मोमेंटम है और यहीं से ब्रेकआउट के बाद स्टॉक आने वाले टाइम में 150 प्लस भी जाने वाला है, क्योंकि वहीं से यही से स्टॉक नीचे आया था तो यही से एक बड़ा मोमेंटम भी आएगा, बिल्कुल। तो गाइस यहाँ पर आईओसी को लेकर काफ़ी कुछ बातें हम इस वीडियो में कर चुके हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.